हेलो फ्रेंड्स, अगर आपको भी करेले पसंद नहीं हैं या फिर जब भी सब्जी बनाते हैं तो वो कड़वी बन जाती हैं, तो आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी बिना कड़वी लगे karele ki sabji. तो चलिए karele ki sabji को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पे 500 ग्राम करेले ले लिए हैं। एकदम करेले ग्रीन होने चाहिए, ये पीले नहीं होने चाहिए और इसके मोटे बीज भी नहीं होने चाहिए। अब इसको हमने अच्छे से 2-3 बार पानी से धो लिया है। करेले को आगे पीछे से कट कर लेंगे और इसके छिलके को उतार देंगे। आप चाहें तो इसके छिलके को सब्जी में भी यूज़ कर सकते हो। और ये देखिए इस तरीके से हमने इसके छिलके उतार लिए हैं। सारे करेले के हम इसी तरीके से छिलके उतार देंगे। अब इसको हम कट करेंगे, चाहे तो आप इसे लंबाई में कट कर सकते हो या फिर गोलाई में। तो यहाँ पे हमने इसको गोलाई में कट कर लिया है और ये देखिए सारे करेले को हमने गोल शेप में कट कर लिया है। अब इसमें डालेंगे 1 चम्मच नमक। अब नमक को करेले के साथ अच्छे से मसलते हुए इसके साथ मिक्स कर लेंगे और इसे आधे घंटे के लिए रख देंगे ताकि जो भी इसका पानी निकलेगा वो कड़वा रहेगा और इसको हम निकाल देंगे। तो ये देखिए नमक को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसको आधे घंटे के लिए साइड में रख देंगे। अब करेले को हम 2-3 बार पानी से धो लेंगे ताकि जो भी इसका कड़वापन है वो निकल जाए। तो यहाँ पे इसको हमने 2-3 बार पानी से बढ़िया से धो लिया है। अब इसको उबालेंगे। तो एक कढ़ाई में हमने 1 गिलास पानी डाला है। पानी गर्म होने के बाद करेले को डाल देंगे और इसे हमें तब तक उबालना है जब तक कि करेले सॉफ्ट ना हो जाए। और ये देखिए 3 से 4 मिनट में ही करेले सॉफ्ट हो चुके हैं, अच्छे से ये उबल गए हैं। करेले को हम पानी से अलग कर लेंगे और पानी को फेंक देंगे। तब तक यहाँ पे हम करेले का एक मसाला तैयार करेंगे जिससे कि ये सब्जी बिल्कुल भी कड़वी नहीं लगेगी और सब्जी इतनी टेस्टी लगेगी कि बार बार karele ki sabji इसी तरीके से बनाना चाहोगे। तो एक पैन ले लिया है, इसमें डालेंगे हम 1 चम्मच साबुत धनिया, 3 से 4 चम्मच डालेंगे हम यहाँ पे मूंगफली के दाने, आधा चम्मच लेंगे जीरा और तीनों को अच्छे से रोस्ट करना है ताकि इसमें जो भी नमी हो वो निकल जाए। ये अब अच्छे से रोस्ट हो गए हैं, इसको हम ठंडा कर लेंगे। यहाँ पे हमने 250 ग्राम प्याज लिए हैं, 500 ग्राम करेले हैं तो आधा ही हम इसमें प्याज लेंगे और इसको लंबाई में कट कर लिया है। 10 से 12 हमने लहसुन की कलियाँ ली हैं, 3 से 4 ली हैं हमने हरी मिर्ची। लहसुन और हरी मिर्ची को हम दरदरा कूटेंगे और प्याज को हम ऐसे ही भूनेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे अदरक का भी यूज़ कर सकते हो। अब ये तीनों अच्छे से रोस्ट हो गए हैं और ठंडे भी हो गए हैं, तो इसको हम इस तरीके से खलबत्ते में दरदरा कूट लेंगे। आप चाहें तो मिक्सी के जार में भी इसे बारीक पाउडर करके पीस सकते हो। ये देखिए इस तरीके से हमने इसको दरदरा पीस लिया है। इसको डाल देंगे एक प्लेट में और अब इसमें डालेंगे हम हरी मिर्ची और लहसुन को, इसे भी दरदरा कूट लेंगे।
अब एक कढ़ाई ले लेंगे, इसमें डालेंगे 1 बड़ा चम्मच तेल और 1/4 चम्मच डालेंगे इसमें हींग। हींग डालने के बाद हम सारे प्याज डाल देंगे और प्याज को हमें सुनहरा होने तक भूनना है। तो लगभग इसको हम 3 से 4 मिनट तक भूनेंगे मीडियम फ्लेम में। और ये देखिए ये सुनहरे हो चुके हैं। अब इसमें डालेंगे हम मिर्ची और लहसुन दरदरी कुटी हुई, इसे भी हम 1 मिनट के लिए भून लेंगे। ये देखिए ये अच्छे से भुन चुके हैं। अब इसमें डालेंगे हम सूखे मसाले। आधा चम्मच डालेंगे इसमें लाल मिर्ची पाउडर, 1 चम्मच डालेंगे इसमें धनिया पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर और आधा चम्मच डालेंगे इसमें कश्मीरी लाल मिर्ची। इससे कलर बहुत ही बढ़िया आता है और ये तीखी बिल्कुल भी नहीं होती है। अब मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये नीचे से चिपके नहीं, इसके लिए इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और अच्छे से इसको पका लेंगे जब तक कि तेल सेपरेट ना हो जाए। फ्रेंड्स, एक बार इस तरीके से करेले की सब्जी ज़रूर ट्राई कीजिए, यकीन मानिए ना तो आपको कड़वी लगेगी और सब्जी इतनी टेस्टी कि आप खाते ही रह जाओगे। अब जो हमने मूंगफली, साबुत धनिया और जो जीरे का पाउडर बनाया था उसको डाल देंगे और इसे भी हम 1 मिनट के लिए भून लेंगे। और ये देखिए इसको हमने अच्छे से भून लिया है। अब इसमें डालेंगे हम उबले हुए करेले और इसे डालकर हमें 2 से 3 मिनट तक मसालों के साथ ही भूनना है। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे पका सकते हो या फिर ड्राई सब्जी बनाकर तैयार कर सकते हो। 3 से 4 मिनट में ये सब्जी बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है। अब इसमें डालेंगे हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया। फ्रेंड्स, मेरा ये वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। और ये लीजिए बहुत ही टेस्टी karele ki sabji बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है। एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए, ये कड़वी बिल्कुल भी नहीं लगेगी और इतनी टेस्टी लगेगी कि आप इसे खाते ही रह जाओगे। तो एक बार आप भी karele ki sabji ट्राई ज़रूर कीजिए।